श्री सचिदानन्द सद्गुरू साइनात महराज की जै श्री साइसाचरित्र अध्धाय बीस श्री काका साहब की नौकरानी द्वारा श्री दास गनों की समस्या का विलक्षन समाधान अध्वितिय शिक्षा पद्धत इशो पनिशत की शिक्षा श्री काका साहब की नौकरानी द्वारा श्री दास गनों की समस्या किस प्रकार हल होई इसका वरणन हिमाडपंत ने इस अध्याय में किया है। श्रीरी चलकर ध्यान पुर्वक मध्यान की आरती के पश्चात का कारिक्रम देखें। जब आरती समाप्त हो गई तब श्री साई बाबा ने मस्जित से बाहर आकर एक किनारे खड़े होकर बड़ी करुणा तथा प्रेम के साथ भक्तों को उदी वितरन की। भक्त गण भी उनके समक्ष खड़े होकर उनकी ओर निहार कर चरन छुते और उदी वितरन का आनंद लेते थे। बाबा दोनों हाथों से भक्तों को उदी देते और अपने हाथ से उनके मस्तक पर उदी का टीका लगाते थे। बाबा के खरदे में भक्तों के प्रती असेम प्रेम था। वे भक्तों को प्रेम से संबोधित करते ओ भाव। अब जाओ भोजन करो। अन्ना तुम भी अपने घर जाओ बापू तु भी जा और भोजन कर। इसी प्रकार वे प्रतेक भक्त से संबाशन करते और उन्हें घर लोटाया करते थे। अहां क्या दिन थे वे जो अस्त हुए तो ऐसे की फिर इस जीवन में कभी न मिले। यदि तुम कल्प ना करो तो अभी भी उस आनंद का अनुभो कर सकती हूँ। अब हम साइं की आनंद में मूर्ती का ध्यान कर नम्रता, प्रेम और आधर पुर्वक उनकी चरण वंदना कर इस अध्याय की कथा आरंभ करते हूँ। इशोपनिशद एक समय श्री दास गनुने इशोपनिशद पर टीका इशावास्य भावार्ति बोधनी लिखना प्रारंब गिया। वरणन करनी से पुर्व इस उपनिशद का संक्षित परिचे भी देना आवश्चक है। इसमें वैदिक संगिता के मंत्रों का समावेश होने के कारण इसे मंत्रोपनिशद भी कहते हैं। और साथ ही इसमें यजुरवेद के अंतिम्प चालीसमे अध्याय का अंश्ष समिलित होने के कारण यह वाजसनेई यजु हु… संगीतो उपनिशद के नाम से भी प्रसिद्ध है वैदिक संगीता का समावेश होने के कारण इसे उन अन्य उपनिशदों की अपेक्षा शिश्टतर माना जाता है जो कि ब्राह्मन और आरणयक अर्थात मंत्र और धर्म इन विश्यों के विवरनात्मक गरंथ की कोट में आते नहीं अन्य उपनिशद तो केवल इश्यों पिनिशद में वर्नित गूढ तत्तूं पर ही आधारित टिकाएं हैं पंडित सात्व लेकर द्वारा रचित ब्रियदारणयक उपनिशद एवं इश्यों पिनिशद की टीका प्रचलित टिकाओं में सबसे श्रष्ट मानी जाती है प्रफिसर आडी रानाडे का कतन है कि इश्यों पिनिशद एक लग उपनिशद होती वे भी उसमें अनेक विश्यों का समाविश है जो एक औसाधारन अंतर द्रिश्ट परदान करता है इसमें केवल अठारश लोंकों में ही आत्म तत्व वरनन एक आदर्श संत की जीवन जो आकर्शन और कश्टों के संसर्ग में भी अचल रहता है कर्म योग के सिधांतों का प्रतिविंब जिसका बाद में सुत्री करण किया गया तथा ज्यान और करतब्य के पोशक तत्तों का वरनन है जिसके अंत में आदर्श चामतकारिक और आत्मा संबंधी गोड तत्तों का संग्रा है इस उपनिशत की संबंध में संक्षित परिचे से स्पष्ट है कि इसका प्राकर्त भाषा में वास्तविक अर्थ सहीत अनुवाद करना कितना दुशकर कार्य है श्रिदास गुनों ने ओवी छंदों में अनुवाद तो किया परन्त उसके सार तत्तों को ग्रह विद्वानों से शंका निवरनार्थ परामर्ष और वाद विवाद भी किया परन्त समस्या पुर्ववत जटिल ही बनी रही और संतोष जनक भावार्थ करने में कोई भी सफल ना हो सका इसी कारण श्रिदास गुनों बहुत ही असंतुष्ट हुए केवल सद्गुरुही अर्थ समझाने में समर्थ यह उपनिशद वेदों का महान विवरनात्मक सार है इस अस्तर के परियोग से जन्म मरन का बंधन चिन्न भिन्न हो जाता है और मुक्त की प्राप्ति होती है अतह श्रिदास गनों को विचार आया कि जिसे आत्म साक्षतकार हो चुका हो केवल वही इस उपनिशद का वास्तविक अर्थ कर सकता है जब कोई भी उनकी शंका का निवारन न कर सका तो उन्होंने श्रिदी जाकर बाबा के दर्शन करने का नशे किया जब उन्हें श्रिदी जाने का शुब आउसर प्राप्त हुआ तो उन्होंने बाबा से भेंट की और चर्ण वंदना करने के पश्चाद उपनिशल में आई हुई कठिनाईयां उनके समक्ष रखकर उनसे हल करने की प्रार्थना की श्री साही बाबा ने आशिरवाद दे कर कहा कि चिंता करने की कोई आविशक्ता नहीं उसमें कठिनाई ही क्या है जब तुम लोगों ने जब ये वचन सुने तो ये सोचने लगे कि बाबा के वल विनोध ही कर रहे हैं और कहने लगे कि क्या एक अश्रिक्षित नौकरानी भी ऐसी जटिल समस्या हल कर सकती है परन्त दासगनों को पूर्ण विश्वास था कि बाबा के वचन कभी असत्य नहीं हो सकते क्योंकि बाबा के वचन तो साक्षात ब्रह्म्य वाक्य ही हैं। काका की नौकरानी बाबा के वचनों में पुन विश्वास करुए श्रिडी से विले पारला बंबई की उपनगर में पहुँच कर काका दिख्षित के यहां ठहरे। दूसरे दिन दासगनू सुबा की मीठी नीद का आनंद ले रहे थे। तभी उन्हें एक निर्धन बालिका के सुन्दर गीत का स्पष्ट और मधुर स्वर सुनाई पड़ा। गीत का मुख्य विशे था एक लाल रंग की साड़ी वह कितनी सुन्दर थी। उसका जरी का आशल कितना बढ़िया था। उसके छोर और किनारे कितने सुन्दर थे इत्यादी। उन्हें वह गीत अतिरुचकर प्रतीत हुआ इस कारण उन्होंने बाहर आकर देखा कि यह गीत एक बालिका नान्या की बहन जो काका साहब दिक्षत की नौकरानी है गार रही है। बालिका बरतन माज रही थी और केवल एक फटे कपड़े से तन धके हुए थी। इतनी दरीदर पडिस्तिती में भी उसकी प्रसंद मुद्रा देखकर श्री दास गनू को दया आ गई और दूसरे दिन श्री दास गनू ने श्री एमभी प्रधान से उस निर्धन बालिका को एक उत्तम सारी देने की प्रार्थना की। एवं अन्य बालिकाओं के साथ हुआ फुगडी खिलने में मगन रही। अगले दिन उसने नई सारी संभाल कर संदूख में रख दी और पुर्ववत फटे पुराने कपड़े पहन कर आई। फिर भी पिछले दिन की समान ही प्रसंद दिखाई दी। यह देखकर श्री दास गनों की दया आश्चर में परनित हो गई। उनकी ऐसी धाना थी कि निर्धन होने की कारण उसे फटे चितरे कपड़े पहनने पड़ते हैं। परनत अब तो उसके पास नई सारी थी। जिससे उसने संभाल कर रख लिया और फटे कपड़े पहन कर भी उसे गर्व और का अनुभाव करती रही। उसके मुख पर दुख या निराशा का कोई निशान भी नहीं रहा। इस प्रकार उन्हें अनुभाव हुआ कि दुख और सुख का अनुभाव केवल मानसिक इस्तती पर निर्भर है। इस घटना पर गूढ विचार करने के पश्याद हुए इस पर पहुँचे कि भगवान ने जो कुछ दिया है उसी में समाधान वरत्ती रखनी चाहिए। और यह निश्य पुर्वक समझना चाहिए कि वह सब चराचर में ब्याप्त है और जो भी स्तती उसकी दया से प्राप्त है वह अपने लिए अविश्य ही लावप्रद होगी। देने वाला ये सब इश्वर द्वारा ही प्रेवित था। श्री दास गनु को उपनिशत के पाठ की प्रतक्ष शिक्षा मिल गई अर्थात जो कुछ अपने पास है उसी में समाधान वरत्ती माननी चाहिए। सार यह है कि जो कुछ होता है सब उसी की इच्छा से नियंत्रि है अतह उसी में संतुष्ट रहने में हमारा कल्यान है। अद्यतिय शक्षा पद्दती उपर युक्त घटना से पाठकों को विदित होगा कि बाबा की पद्दती अद्यतिय और अपुर्वती। बाबा श्रीडी के बाहर कभी नहीं गए परंत फिर भी उन्होंने किसी को अलहापूर या सोलापूर साधनाओं के लिए भेजा। किसी को दिन में और किसी को रात्रे में दर्शन दिये। किसी को काम करते हुए तो किसी को निद्रावस्ता में दर्शन दिये और उनकी इच्छाएं पूर्ण कीन। भक्तों को शिक्षा देने के लिए उन्होंने कौ और कौन से युक्तियां काम में लाएं इसका वरणन करना असंभव है। इस विश्ष्ष्ट घटना में उन्होंने श्री दास गनु को विले पारला भेज कर वहां उनकी नौकरानी द्वारा समस्या हल कराई। जिनका ऐसा विचार हो कि श्री दास गनु को बाहर भेजने की आ श्री दास गनु किस प्रकार एक अमल्य शिक्षा उस निर्धन नौकरानी व उसकी सारी द्वारा प्राप्त करते जिसकी रचना स्वेंग साई ने की थी। इशोपनिशत की शिक्षा इशोपनिशत की मुख्य देन नीत शास्तर समंदी उपदेश है। हर्ष की बात है कि इ अध्यात्मिक विश्यों पर आधारित है। जिसका इसमें वर्यात रूप से वरणन किया गया है। उपनिशत का प्रारंब ही यहीं से होता है कि समस्त वस्तु में इश्वर से ओध प्रोथ हैं। यह आत्मविशयक स्तती का भी एक उपसिध्धांत है। और जो नीत अधि उपदेश उससे ग्रहन करने युग है वहया है कि जो कुछ इश्क्रपा से प्राप्त है उसमें ही आनंद मानना चाहिए और द्रण भावना रखनी चाहिए कि इश्वर ही सर्वशक्ति मान है। और इसलिए जो कुछ उसने दिया है वही हमारे लिए उपयुक्त है। यह भी उसमें प्राकृतिक रूप से वर्नित है कि पराय धन की तृष्णा की प्रविर्थ को रोकना चाहिए। सारांश यह है कि अपने पास जो कुछ है उसे में संतुष्ट रहना क्योंकि यही इश्वर की इच्छा है। कर्मों को जिनको शास्त्र में वर्नित किया गया है। इस विशे में उपनिशत का कहना है कि आलस से आत्मा का पतन हो जाता है। और इस प्रकार निरपेक्ष कर्म करते हुए जीवन बैतीत करने वाला ही अकर्मनियता की आदर्श को प्राप्त कर सकता है। अंत में कहा कि जो सब प्राणियों को अपना ही आत्म सुरूप समझता है तथा जिसे समस्त प्राणी और पदार्थ आत्म सुरूप हो चुके हैं, उसे मुह कैसे उत्पन्न हो सकता है, ऐसे व्यक्ति को दुख का कोई कारण नहीं हो सकता। सर्व भूतों में आत्म दर्शन न कर सकने के कारण भिन भिन प्रकार के शोक, मुह और दुखों के वृद्धी होती है, जिसके लिए सब वस्तुएं आत्म सुरूप बन गई हों, वह अन्य समाने मनुश्यों का छिद्रान वेशन क्यों करे श्री सद्गुरू साइन